सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिये गए रैड बटन से और बाद में बैल आइकन दबाए हमारी लैटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए के लिए यहाँ पर 1759 खाली पद हैं आप सबी इलिजिबल कैनिडेट्स आवेदन कर सकते हो बारवी पास डिग्री धारक डिपलोमा धारक कैनिडेट्स के पास अपोर्जुनिटी है ओल इंडिया के वेकेंसीज हैं आप सबी मेल और फीमेल कैनिडेट्स भारत के किसी भी नोटिफिकेशन की पीडियाफ डाउनलोड कर सकते हो कैसे अपलाई कर सकते हो और कब से कब तक अपलाई कर सकते हो इन सब चीजों की पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में अंतितक हमारे साथ इस वीडियो को अंतितक देखने पर आपके सभी स्वाल पदों के लिए 1799 वाइकेंसीज हैं जो आप सभी लिजिबल कैंडिएट के दुआरा भरी जाएंगी पारवी पास G&M डिपलोमा धारक या फिर BAC की डिगरी जिनके पास नर्सिंग के अंदर है वो कैंडिएट्स आवेदन कर सकते हैं 40 साल आपकी मैक्सिमम आयू सीमा रखी गई है 17,000 रुपे परती महिना के इसाब से सेधिया आपको पुरवाड़ करा दी जाएगी फीज की अगर बात करें तो यहाँ पर 325 रुपे पलस ट्रांजेक्शन चार्जिस के रूप में आपको फीज जमा करानी होंगी जो की आप डेबिट कार, क्रेडिट कार या फिटनेट बैंकिंग के माध्यम से जमा करा सकते हो सिलेक्शन यहाँ पर आपका क्वालिफिकेशन, एक्सपिरेंस और इंट्रू के आधार पर किया जाएगा तो उनलाइन आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हो ओफिशल वेबसाइट है आरोग्या-keralam.gov.in जो ओब लोकेशन केरला है ओल इंडिया में आप कहीं से भी आवेदन कर सकते हो डेश के अगर इस भर्ती की बात करें तो इस भर्ती पर ओनलाइन आवेदन करने की स्टार्टिंग डेट 12 October 2022 थी वहीं पर अगर लाच डेट की अगर बात करें तो इसकी लाच डेट 21 October 2022 थी लेकिन इसको बढ़ा कर अब 28 October 2022 कर दिया गया है जिहां दोस्तों अब आप 28 October 2022 थक अपने ओनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हो तो दोस्तों ये थी एनेचेम की इस भर्ती की पूरी जानकरी इसके बाद भी दोस्तों गर आपको इस भर्ती के बारे में और जाद जानकरी चाहिए तो आपको हमारी वेबसाइट के इस पेज का लिंक नीचे डिस्किप्शन बोक्स में पलाइस फॉस्त कमेंड बोक्स में मिल जाएगा जहां पर जाकर आप डिरेक्ट लिए इस भर्ती के लाज़ डेट extended notice की PDF ओपन करके पूरी डिटेल आप उसमें से read कर सकते हो यहां पर आपको बता दिया गया है कि अब लाज़ डेट 28-10-2022 कर दी गई है साथ ही यहां पर आपको official advertisement की PDF का link भी provide करा गया है इस पर click करके आप इस भर्ती का official notification चेक कर सकते हो यहां से आप इस भर्ती के regarding पूरी डिटेल one by one करके चेक कर सकते हो दन यहीं पर आपको apply online का link भी provide करा गया है इसकी मदद से आप simple इस भर्ती के लिए online आवेदन कर सकते हो यह इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए online portal है यहां पर आपको अपना institution करने के बाद login कर लेना है और फिर अपने application form को last date 28 October 2022 से पहले पहले बरकर submit कर देना है तो दोस्तो ऐसे आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हो आज की वीडियो में वसितना ही आई हो पे वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेर करना मत भूलना साथी साथ दोस्तों गर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर ले क्योंकि हम डेली बेसिस पर आपके दिए ऐसी ही भी गोर्मेंट दोफ के अपडेट अपने चैनल पर अपलोड करते हैं